Hello everyone, welcome to evergreen study. तो आज की वीडियो के अंदर हम BA programme 3rd semester history की बुक की unit 7 करने वाले हैं, economic and integrative pattern of exchange. कि किस प्रकार से अभी तक हमने 1 टू 6 चैप्टर रीड कर लिए, अलग-अलग हमने एम्पायर के बारे में रीड किया है, तो वहाँ पर किस प्रकार से इकोनॉमिक थी वो रीड करेंगे और हम रीड करेंगे कि वह उस समय में किस प्रकार से ट्रेड किया जाता था। ये सारी चीज़ें हम इसी चैप्टर के अंदर कवर करेंगे। Let's start our chapter. तो सबसे पहले आपका एक इम्पोर्टेंट टॉपिक आता है कि जो इंडियन मर्चेंट थे वो किस प्रकार से ट्रेड करते थे, कहाँ कैसे ट्रेड करते थे, समुद्र के द्वारा ट्रेड करते थे एट सेंचुरी से लेकर फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर। क्योंकि इतना तो इम्पॉसिबल है कि हम कोई सामान है वो लैंड के द्वारा एक जग-, एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहे, एक देश के अंदर लेके जा सकते, लेकिन एक देश के बाहर ले जाना बहुत मुश्किल होता था। तो एट सेंचुरी के अंदर, एट से लेकर फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर हमारे किस प्रकार से ट्रेड होता था समुद्र के द्वारा, वो चीज़ें हम रीड करेंगे। तो आपको पता होगा कि हमारा जो अर्ली मिडाइवल पीरियड था कि वहाँ पर खाली क्या होता था, हमारे यहाँ पर एग्रीकल्चर ही होती थी और एग्रीकल्चर से जो बना हुआ जो सब्सटेंस होते थे वो सारी चीज़ें हम दूसरी देशों में क्या एक्सपोर्ट करते थे। कि अर्ली मिडाइवल पीरियड में इंडिया पूरा क्या था, टोटली एग्रीयन था, मतलब एग्रीकल्चर पे डिपेंड था। हमारे यहाँ पर जितना भी एग्रीकल्चर होता था वो हम, अ, जो एक्सपोर्ट कर दिया जाता था। तो कोई भी हमें इंडस्ट्री, नॉन एग्रीकल्चर जो एग्रीकल्चर सेक्टर हमें बिल्कुल देखने को नहीं मिला, मतलब इंडस्ट्री वगैरह देखने को नहीं मिली। ये हमें बहुत सारी रिसर्च वगैरह से पता चलता है। जैसे बहुत सारे ट्रैवलर्स आते हैं, उनकी बुक्स वगैरह लिखी गई हैं, तो उनसे हमें बिल्कुल पता नहीं चलता कि इंडिया के अंदर क्या है, अर्ली मिडाइवल पीरियड में कोई भी क्या है इंडस्ट्री से रिलेटेड कोई सब्सटेंस होता होगा, कोई मशीनें होती होंगी, हम किस कैसे सामान बनाते थे। यदि हमें कोई भी क्राफ्ट का काम करना होता था तो हम हैंडमेड चीज़ें बनाया करते थे, ठीक है। और हमारी इकोनॉमी किस पे डिपेंड थी, टोटली एग्रीकल्चर पे डिपेंड थी, ठीक है। तो बताया गया जो हमारा तेरह, अ, तेरह, तेरह सौ ईस्वी के अंदर क्या होता है, हमारे यहाँ पर बहुत सारे स्कॉलर्स वगैरह ने पता करा है, जैसे उनकी बुक्स वगैरह से पता चला है कि किस प्रकार से इंडिया के अंदर अर्बनाइजेशन आने, शहरीकरण, शहरीकरण आने लगा, क्राफ्ट प्रोडक्शन भी होने लगा और ये सारी चीज़ें हमें ट्रेड भी करने लगे। जो हम इंडिया के अंदर जो चीज़ें देख रहे हैं आज वो खाली किससे बदौलत हो, हो पाया है, क्योंकि हमारे जो देश में एग्रीकल्चर करने लगे थे, फिर धीरे धीरे हम अर्बनाइजेशन होने लगा, तो वो सारी चीज़ें हम आज हमारे पर असर कर रही हैं, ठीक है। तो बताया गया है कि इंडियन ओशियन के जो इंडियन ओशियन कहाँ पर है, एक मिनट आप ये इमेज देखो जिससे कि आपको बहुत अच्छा मिलेगा आपका आंसर। तो ये आप इमेज देख रहे हो, ये इमेज देख रहे हो, यहाँ पर हमारा इंडियन ओशियन है, हिंद महासागर है। तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर ये इंडिया है, इंडिया के अंदर क्या, यहाँ पर एक समुंदर है, क्या इंडियन ओशियन है। तो इंडियन ओशियन की मदद से हम बहुत सारे सामान है दूसरी कंट्रीज में जा सकते हैं हमारे, क्योंकि समुंदर से लगने वाला जो हमारे इंडियन है, तो यहाँ से हम बिल्कुल ईजिली क्या ट्रेड कर सकते थे। तो इंडियन ओशियन की बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका है हमारी ट्रेड से रिलेटेड, ठीक है, वो भी रीड करेंगे।
तो हमें रीड ही कर लिया कि अनडाउटफुली हम बोल सकते हैं कि इंडिया की जो एग्रीकल्चर है किस पे डिपेंड थी, एग्रीकल्चर पे डिपेंड थी। हम ट्रेड वगैरह करते थे, वाणिज्य करते थे, वो खाली क्या होता था, एग्रीकल्चर करते थे। अब हम रीड करेंगे Indian role in maritime network of Indian Ocean वो सब्सटेनेबल। तो अब किस प्रकार से हम इंडियन ओशियन एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है इंडिया में ट्रेड के लिए, ठीक है। तो इंडिया के अंदर तीन इंपॉर्टेंट चीज़ें हमें देखने को मिली जो कि इंडियन ओशियन उसके लिए अच्छा साबित हुआ। तो आपको पता है इंडिया का ट्रेड बहुत अच्छा होने का एक सबसे इंपॉर्टेंट काम क्या है, एक वास्ट लैंड मास है, बहुत बड़ा एरिया है इंडिया के अंदर, इसलिए क्या है वहाँ पर ट्रेड बहुत अच्छा हुआ, एग्रीकल्चर कर सकते थे हम, इंडस्ट्री वगैरह कर सकते थे, इसलिए एक जगह से दूसरी जगह बहुत बड़ा एरिया हम कहीं भी एग्रीकल्चर कर सकते हैं, तो एक अच्छी बात है, ठीक है। सेकंड है कि हमारे यहाँ पर इकोनॉमिक बहुत ज़्यादा फैली, ये रीज़न है कि टू इट वॉज, जो दूसरा रीज़न है कि three side of Indian Ocean, तीनों साइड से हम इंडियन ओशन देखते हैं, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, यहाँ से भी, तीनों साइड से दे, देख सकते हैं, ठीक है। इसलिए भी हमारी इंडिया की इकोनॉमी का बहुत ज़्यादा अप, बहुत ज़्यादा अप हुई, ठीक है, हाई हुई। लास्टली हम बोल सकते हैं जो श्रीलंका पहले इंडिया का ही पार्ट होता था, ये तो बाद में जाके हमसे अलग हो गया, पहले श्रीलंका भी था हमारे साथ, तो हमारे आप देख सकते हो कितना बड़ा एक वास्ट एरिया है। उसके साथ ही हम देख सकते हैं कि इंडिया के अंदर जो इंडियन ओशियन है एक सेंटर पोजीशन करता है, हम इंडिया बिल्कुल पूरी इंडियन ओशन पे अपना राज करा हुआ है, देखो पूरा है ना। तो इस प्रकार से हम अनडाउटफुली हम बोल सकते हैं कि थ्री इंपॉर्टेंट रीजन के द्वारा क्या इंडियन की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा हाई होती है इंडियन ओशियन की मदद से। फर्स्ट, इंडियन ओशियन की मदद से हम क्या कर सकते हैं, ट्रेड कर सकते हैं, तीनों साइड से पानी से घिरा हुआ है, बहुत बड़ा एरिया है इंडिया का, इस वजह से उसकी इकोनॉमिक बहुत ज़्यादा हाई हो गई। और थर्ड हमने देखा कि श्रीलंका भी इंडिया का पार्ट ही था, तो कितना बड़ा वास्ट एरिया था। उसके साथ ही जो centre position Indian Ocean was undoubtedly centre position बिल्कुल बीच में और इंडियन ओशियन उसके चारों ओर, तीनों ओर है, ठीक है। इसलिए भी क्या है हमारी इकोनॉमिक ज़्यादा बढ़ी, ठीक है। तो आप जैसे कि क्वेश्चन आएगा कि किस प्रकार से उस समय में बताओ कि इकोनॉमी का साधन क्या था या फिर किस प्रकार से ट्रेड होता था, तो आपको वो सारी बातें बता देनी है। यही क्वेश्चन आएंगे, एक तो आएगा कि किस प्रकार से इकोनॉमिक थी हमारी अब एट सेंचुरी से लेकर फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर, एक तो ये क्वेश्चन आएगा। और एक क्वेश्चन हमारा ये भी आ सकता है कि किस प्रकार से जो इंडियन ओशन एक इम्पोर्टेंट रोल प्ले करा इकोनॉमी के लिए, अपलिफ्टमेंट करने के लिए, ठीक है, एट सेंचुरी से फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर। तो ये सारी बातें हैं, ठीक है। सेकंड रीजन है इंडियन ओशन, जो इंडियन का ओशियन है, इंडियन ओशियन है मतलब वो ट्वेंटी परसेंट, बीस परसेंट हमारा पानी है वो इंडियन ओशन से होके जाता है, सो में से, ठीक है। तो आप देख सकते हैं कि इंडियन ओशन कितना बड़ा एरिया कवर करता है, ठीक है।
It include two important sea lane हमारे यहाँ पर दो इंपॉर्टेंट सी लेन्स भी है, देखो। यहाँ पर देखो आप, आपको पता है, एक तो हमने देख लिया इंडियन ओशन सबसे इंपॉर्टेंट है। दो चीज़ें देखोगे हमारे यहाँ पर क्या है, एक रेड सी के द्वारा होते हुए भी हम क्या कर सकते हैं, ये इंडिया, यहाँ से हम नॉर्मली किसी भी देश में हमें ट्रेड करना है तो यहाँ से जा सकते हैं। एक इंपॉर्टेंट रीज़न ये कि समुद्र से हम एक जगह से दूसरी जगह जैसे अफ्रीका वगैरह ट्रेड करना है तो हम कर सकते हैं, इजिप्ट वगैरह कर सकते हैं। तो उस समय में इस तरीके से ट्रेड होता था। एक तो रेड सी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और एक है पर्शियन गल्फ, इसके द्वारा भी क्या होता था, ट्रेड होता था, ठीक है। दी रेड सी, जो रेड सी है और पर्शियन गल्फ गल्फ है, उसके द्वारा भी क्या है, ये अफ्रीका के बिल्कुल पास लगता है, तो वहाँ पर अफ्रीका के पास भी हमारा ट्रेड होता था। आप देख सकते हो कि किस कैसा हमारा ट्रेड होता था पहले के टाइम में, पीरियड में, ठीक है। इंडिया जो हमारा ईस्टर्न सेक्टर है, जो इंडिया का ईस्टर्न सेक्टर है, आप देखो किस प्रकार से, यहाँ पर देखो, तो ये हमारी इंडियन है, यहाँ पर इंडिया, यहाँ पर आप, ये हमारा नॉर्थ है, ये हमारा ईस्ट है, ये साउथ है और ये वेस्ट है। तो वेस्ट साइड हमारे क्या बन पड़ता है, अरेबिक सी पड़ता है, यहाँ से हम ट्रेड कर सकते हैं। हमारा ईस्ट साइड पड़ता है बे ऑफ बंगाल, और यहाँ पर क्या पड़ता है, साउथ में इंडियन ओशियन पड़ता है। तो तीनों ओर से पानी से घिरा हुआ है, यहाँ पर रेड सी है, यहाँ पर हमारा पर्शियन गल्फ है, तो यहाँ पर कितना ट्रेड हो सकता है समुद्र के द्वारा। तो इंडिया एक ऐसे सेंटर पोजीशन पे था जहाँ पर ईजिली हर चीज़ों का ट्रेड हो सकता था विदाउट एनी डिस्टर्बेंस, ठीक है। ईस्टर्न सेक्टर है, मैंने आपको बताया बे ऑफ बंगाल है, एंड इट्स स्क्रैच अंटार्कटिका, जो साउथ तक इन अंटार्कटिका तक फैला हुआ है बे, बे ऑफ बंगाल हमारी जो, ठीक है, समुद्र, तो यहाँ तक फैला। तो आप देख सकते हो कि हम कहाँ तक ट्रेड कर, अंटार्कटिका तक फैला, तो कितने सारे देश पड़ते हैं हमारे आसपास, तो वहाँ तक ट्रेड होता था हमारे एट सेंचुरी से फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर। और आपको पता होगा अटलांटिक और पैसिफिक ओशन है दुनिया में सबसे बड़े इंडिया, वो बड़े ओशन है, लेकिन जो इंडियन ओशियन है हमारा, वो क्या है, एक ब्रिज के अमा, एक ब्रिज का काम करते हैं कि किस प्रकार जो एशिया और अफ्रीका के देश में उन्होंने ट्रेड का एक रिलेशन किया इंडियन ओशियन ने, ठीक है। दिस एसोसिएशन है यील्डिंग फार रीचिंग रिजल्ट। तो आपको पता होगा जो कितना बड़ा रिजल्ट है हमारे यहाँ पर एशिया में एक बड़ी पोजीशन पे है। कोई भी देश का न, किसी भी समुद्र का नाम किसी भी देश पे नहीं पड़ा है, इंडिया का पड़ा है। तो आप देख सकते हो कि कितनी इंपॉर्टेंट पोजीशन पे है इंडिया का इंडियन ओशन, ठीक है। तो हम पहले के टाइम पीरियड से ये देख पा रहे हैं कि इंडिया का ट्रेड का बहुत ज़्यादा रिलेशन था, वो अनदर कंट्रीज के साथ ट्रेड करता था। ये नहीं है कि एट सेंचुरी से फिफ्टीन सेंचुरी में हुआ, ये पहले भी होता था। जैसे कि आप देखोगे कि हड़प्पा सिविलाइजेशन के अंदर सुमेर और अक्कड़ जो जगह है वहाँ पर हम क्या करते थे, ट्रेड करते थे पर्शियन गल्फ से होते हुए। तो वहाँ पर जो पर्शियन गल्फ है उससे भी हमारा ट्रेड होता था पहले के टाइम, हड़प्पा सिविलाइजेशन के टाइम पीरियड में। और आप देखोगे कि रोमन एम्पायर के द्वारा भी, जो रोमन एम्पायर है उससे भी हमारा ट्रेड होता था रेड सी के द्वारा। और फिर बाद में क्या है, जब यूरोपियंस आते हैं, अब जो ब्रिटिश लोग आते हैं, उन्होंने इंडियन ओशन का एक मार्ग बनाया और वो ट्रेड करते थे। तो इस प्रकार से हर एक जो चीज़ें क्या इंपॉर्टेंट, जैसे रेड सी हो गई, पर्शियन गल्फ भी हो गया और इंडियन ओशियन हो गया, ये तीनों ही इंपॉर्टेंट है ट्रेड के लिए। तो आपको ये तीनों हमेशा याद रख के आना है, ठीक है। अच्छी तरीके से एग्जाम में लिखना है ये सारी चीज़ें, ठीक है। आपको भूल historiographical gap for the maritime history of the period ranging from eight century से फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर, a period which witness a transition of early medieval to medieval. तो ये बोला गया है एटीन फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर क्या है, हमें थोड़ी बहुत चेंजेस देखने को मिलते हैं। जैसे हड़प्पा सिविलाइजेशन के अंदर, रोमन एम्पायर के अंदर हमारा बहुत ज़्यादा ट्रेड होता था, लेकिन आठवीं से पंद्रहवीं शताब्दी में हमें ट्रेड जो होता है वो बिल्कुल कम, थोड़ा कम हो गया था एज कंपेरिजन जो हमारे हड़प्पा और रोमन एम्पायर के बीच में होता था, ठीक है। तो वो सारी बातें बोली गई हैं कि एटीन फिफ्टी, एटीन से फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर जो हमारा ट्रेड होता था वो बहुत ज़्यादा कम हो गया था एज़ कंपेयर टू अपर जैसे हड़प्पा सिविलाइजेशन और रोमन एम्पायर के साथ हम जो ट्रेड करते थे उससे कम हो गया था, ठीक है। बहुत सारे फैक्टर करते हैं जैसे social, economical and political sphere पे डिपेंड करता है कि किस प्रकार से जो हमारे यहाँ पर फ्यूडलिज्म था, कि किस प्रकार से जो बहुत सारे विलेज वगैरह की economy का वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो चुकी थी, लोग खाली वही प्रोड्यूस करते थे जो उन्हें खाना होता था। तो इस प्रकार से हम जो एक फेवरेबल जो कंडीशन होती थी वो लॉन्ग डिस्टेंस हम ट्रेड नहीं कर पाते थे एट सेंचुरी से फिफ्टीन, मतलब करते थे लेकिन इतना नहीं होता था जितना कि हमें हड़प्पा सिविलाइजेशन रोमन एम्पायर के बीच में होता था हमारा, ठीक है। तो थोड़ा बहुत कम हो गया था, बहुत सारे फैक्टर डिपेंड करते हैं इन चीज़ों में, ठीक है। This sharp जो डिक्लाइन हो गया था, कुछ जो स्कॉलर्स हैं वो मानते हैं, ये नहीं कि हमें बहुत सारी बुक्स वगैरह से मिलता, बहुत सारे स्कॉलर्स हैं मानते हैं कि शार्प हमें डिक्लाइन देखने को मिला जो अर्ली मिडाइवल पीरियड में किस प्रकार से ट्रेड होता था वो मिडाइवल पीरियड में आके थोड़ा बहुत कम हो गया था, ये बोला गया, ठीक है। जो लेकिन के एन चौधरी है वो एक दूसरे स्कॉलर्स है, वो बताते हैं कि ऐसा नहीं है कि ट्रेड नहीं होता था। उन्होंने बोला कि एट सेंचुरी से लेकर नाइन्थ सेंचुरी के अंदर reflect that trade was not, जो ट्रेड होता था वो अर्ली मिडाइवल पीरियड में, जो अर्ली मिडाइवल पीरियड में उसके कंपैरिजन से कम होता था। मतलब कि मैंने आपको जैसे बताया ना, अर्ली मिडाइवल पीरियड में इतना न, इतना होता था, लेकिन मिडाइवल पीरियड में थोड़ा बहुत कम हो गया था, ये बात बोल रहे हैं। मतलब कि इंडियन जो मर्चेंट होते थे नॉट एक्टिव पार्टिसिपेट, वो प्रैक्टिस ही नहीं करते थे, मतलब ट्रेड में भाग ही नहीं लेते थे कि मुझे ट्रेड करना है, उनका मन ही नहीं करता था, इसलिए कम है। जो के एन चौधरी फेवर करते हुए ये बोलते हैं कि इंडियन मर्चेंट है उनका खुद वो पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते थे इंडियन ओशियन कॉमर्शियल एक्टिविटी में, दैट्स वाई कम हो गया था एट सेंचुरी से लेकर फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर ट्रेड। लेकिन मिडाइवल पीरियड में कम हुआ था, अर्ली मिडाइवल पीरियड में अच्छा भला ट्रेड होता था हड़प्पा सिविलाइजेशन के अंदर, रोमन एम्पायर के अंदर। ये सारी चीज़ें आपको लिख के आनी है, ठीक है। और के एन चौधरी का भी नाम आपको याद रख के आना है, ठीक है।
Sources for the history of oversea trade during eight to fifteen century के अंदर कि वो सारे स्रोत आपको बताने हैं कि किस प्रकार से जो इंडिया के अंदर समुद्र के द्वारा हमें कैसे पता चला है कि वो एट से फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर जो लोग थे वो यात्रा करते थे, ट्रेड करते थे समुद्र के द्वारा, ये कैसे पता चला है? ये एक large number of Sanskrit inscription, जो हमारे संस्कृत में इंस्क्रिप्शन जो ब्राह्मण वगैरह भी बातें लिख रहे थे उनसे भी पता चलता है। और इंडिजीनियस जो लिटरेचर टेक्स्ट थे जो कि हमारे देश के लोग ही लिख रहे थे, जैसे कि हमने मुगल टाइम पीरियड में हमने रीड किया था जो अबुल फजल है उन्होंने किस प्रकार से बहुत सारी बातें लिखी है कि इंडिया में किस प्रकार से ट्रेड होता था, वो सारी बातें आपको लिख देना और अबुल फजल का तो नाम लिखे देना आपको, ठीक है। और बहुत सारे अरेबिक और पर्शियन अकाउंट भी मिले हैं, बहुत सारे जो लोग हैं वो ट्रैवल करने के लिए आए। जो चाइनीज़ टैक्स मिले, चाइनीज़ टैक्स मतलब कि जो हमारे बहुत सारे जो ट्रैवलर्स होते थे चाइनीज़, जैसे फाइन हो गया, होंग सांग हो गया, वो ट्रैवलर्स आए हैं, उन्होंने बहुत बताया है कि किस प्रकार से ट्रेड होता था इंडिया के अंदर। और बहुत सारे जैसे इटली का एक ट्रैवलर आया मोरक्को पोलो, उसने किस प्रकार से लिखा है अपनी बुक्स में कि किस प्रकार से ट्रेड होता था, ये सारी चीज़ें हम रीड करेंगे, डोंट वरी, ठीक है। द लेटर, एक क्वेश्चन ये भी आएगा कि हमें कैसे पता चला है सोर्सेज कि इस ओवरसी ट्रेड करते थे एट सेंचुरी से लेकर फिफ्थ, फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर, तो और बहुत सारी बातें पता चली है। The letter of Jews merchant, एक ज्यूस मर्चेंट होता है वो इंडिया के अंदर आता है ट्रेड करने के लिए, उसने भी एक बुक्स वगैरह अपना डॉक्यूमेंट लिखा है, वो सारी चीज़ों से भी हमें पता चलता है। अब रीड करते हैं हम, ठीक है। तो एक, एक मर्चेंट है जूइस नाम का, उन्होंने जिन्ना एक डॉक्यूमेंट है उसका, उसमें उन्होंने लिखा है कि किस प्रकार से वो ट्रेड करते थे इंडिया के लोग, ठीक है। उन्होंने बोला the highlight the activity of travellers of the India, India के ट्रैवलर्स, एक ट्रैवलर्स है मुसरिफन उल हिंद, एक ट्रैवलर है, उसके, उसकी बातें उसने जानी और अपने अकाउंट जिन्ना में उस सारी बातें लिख दी। जूस मर्चेंट घूमने के लिए आया था इंडिया, उसने इंडिया के एक ट्रैवलर से पूछा, उसने सारी सारी बातें एक जिन्ना डॉक्यूमेंट में लिख दिया कि किस प्रकार से लोग ट्रेड करते थे उस समय में, ठीक है। आपको जिन्ना डॉक्यूमेंट के बारे में रीड करना है, ज्यूस मर्चेंट के बारे में भी रीड करना है, लेकिन ये आप उसने अपने आप से नहीं लिखा है, उसने जो, जो ये आप डॉक्यूमेंट रीड कर रहे हो, ये हम आज जो हमें पता है कि जो जिन्ना, जो जिन्ना डॉक्यूमेंट है वो ज्यूस मर्चेंट ने लिखा है, लेकिन ये सारी बातें उसने एक ट्रैवलर से पूछी है, इंडिया के ट्रैवलर से पूछी, लेकिन ये खुद जो लोग होते थे मर्चेंट उनसे नहीं पूछी, तो एक एक्चुअल व्यू पॉइंट भी नहीं दे रहा हमें, ठीक है। They also occasionally provide some जो स्टैटिकल इंफॉर्मेशन में देता है, मतलब कि थोड़ी बहुत इंफॉर्मेशन देता है, इतनी कारगर नहीं होती, ठीक है, लेकिन हमें बातें पता चली हैं बेसिकली, ये बता सकते हैं हम, ठीक है। जो The Arab traveller and merchant तो आप अरब ट्रैवलर्स के बारे में भी लिख देना कि उन्होंने भी लिखा है, बहुत सारे डॉक्यूमेंट लिखे हैं कि इंडियन ओशन से किस प्रकार से ट्रेड होता था। और आप बहुत सारी और भी बातें लिख सकते हो, जैसे कि अल बिरूनी है, एक अल बिरूनी नाम के एक व्यक्ति होते हैं, वो अपनी एक डॉक्यूमेंट होता है, उनके डॉक्यूमेंट का क्या नाम है, उनकी बुक का क्या नाम है बेसिकली, किताब उल हिंद, किताब उल हिंद करके अल बिरूनी की बुक होती है, उसमें उन्होंने लिखा है कि इंडिया के अंदर किस प्रकार से ट्रेड होता था। अल बिरूनी किताब उल हिंद करके लिखना है। और सेकंड आपको लिखना है कि जो एक बर्नियर, एक फ्रांसीसी बर्नियर होते, फ्रांस से जो व्यक्ति आए थे, उन्होंने लिखा है कि किस प्रकार से जो मुगल टाइम पीरियड में कि ट्रेड होता था। उन्होंने इसके ऊपर बुक भी लिखी है, travel travel in the Mughal emperor, कि किस प्रकार से जो उन्होंने ट्रैवल करी मुगल एम्पायर के अंदर और क्या होता था क्या नहीं होता था, सारी बातें उसने अपनी बुक में लिख दी। और बहुत सारे हमने देखा था विजयनगर में एक आए थे व्यक्ति, कौन थे वो व्यक्ति? अब्दुल रज्जाक थे। अब्दुल रज्जाक ने भी लिखा है कि विजयनगर के लोग हैं किस प्रकार से ट्रेड करते थे। तो अब अलग-अलग जो हमारे ट्रैवलर्स आए उन्होंने किस प्रकार से लिखा, तो ये मैं अपना पीडीएफ अपलोड करूंगी ना तो आपको सारा कुछ मेंशन करके दे दूंगी उसके अंदर, ठीक है। आप बस मैं आप ध्यान से सुनते जाओ, ठीक है। It is confirm the description of Arab invasion in early, तो आपको पता है कि अरब किस प्रकार से इंडिया पे कब्जा करते हैं और ये सारी चीज़ें हमें बताते हैं कि अरब मर्चेंट होते हैं वो किस प्रकार से आते हैं और इंडिया में बहुत सारी चीज़ें लूट के लेके जाते हैं। तो एक चचनामा एक बुक है, उससे भी हमें पता चलता है कि किस प्रकार से जो बंदरगाह होते हैं श्रीलंका और दाबुल वहाँ पर ट्रेड होता था। ये सारी चीज़ें हमें बहुत सारी बुक्स वगैरह से पता चलती हैं, ठीक है। तो हमने देखा कि किस प्रकार से ट्रेड होता था इंडियन ओशन के अंदर। तो अब देखते हैं कि अब जो एट एटीन सेंचुरी से फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर किस प्रकार से जो डिक्लाइन हो चुका था ट्रेड, लेकिन अब क्या है एकदम से रिव्यूल होने लग जाता है, रिवाइवल होने लग जाता है, एकदम से चेंज होने लग जाता है कि ट्रेड में एकदम से चेंज होने लग जाता है। ये देखते हैं जो के एन चौधरी है और अदर जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने बताया था कि उन्होंने बताया है कि अपनी बुक्स में जो कॉमर्शियल एक्टिविटी है वो एकदम से बहुत ज़्यादा इंडियन ओशन में होने लगी थी। जब इस्लाम धर्म फैलने लगा था ना, तब क्या है एकदम से ट्रेड है वो बहुत ज़्यादा होने लगा था। ये किसने बोला? के एन चौधरी और अदर जो स्कॉलर्स हैं उन्होंने बताया कि इस्लाम के आने के बाद क्या है इंडियन ओशन में बहुत ज़्यादा ट्रेड होने लगा था, क्योंकि जो इस्लामिक कल्चर होता है उसमें सबसे ज़्यादा क्या होता है जो कॉमर्शियल और अर्बन लाइफ जीते हैं लोग, और वो अर्बन लाइफ जीने के लिए क्या है इंडिया के अंदर जो चीज़ें नहीं मिलती थी वो क्या करते थे दूसरी जगह से मंगाते थे। तो इस प्रकार से रिलेशन बन जाता था और एक जगह से दूसरी जगह क्या करते थे वो ट्रेड करते थे, हम ये आपको दे देंगे आप हमें ये दे दो। तो इस प्रकार से जो ट्रेड है बहुत ज़्यादा बढ़ने लगा था इस्लाम, इस्लाम जब आए, इस्लामिक कल्चर जब आया। इंडियन ओशन, जो इंडियन ओशन है लेट एट अर्लियर नाइनटीन सेंचुरी के अंदर किस प्रकार से एकदम से बूस्ट होता है, ठीक है।
ये सारी आपको बातें लिख देना ही है। दिस सेलिंग पैटर्न कि किस प्रकार से जो ना, ना नाव होती थी, नाव की मदद से किस प्रकार से ट्रेड होता था। तो सबसे पहले आपको समुद्र में यात्रा करनी है, आपको ट्रेड करना है। तो आपको ऐसे तो नहीं होगा कि आप बिल्कुल भी बारिश हवाएँ नहीं चल रही, आप वहाँ से ट्रेड करोगे, नहीं। तो जो यात्रा होती थी, हमें ट्रेड करनी होती थी उस समय में, तो ये मानसून पर डिपेंड करती थी। मानसून में जैसी हवा चली उस पर डिपेंड करती थी। यदि बहुत तेज़ हवा चल रही है तो आप बहुत जल्दी जल्दी ट्रेड कर सकते हो। तो ये दो दो जगह पर दो मानसून होते थे, एक साउथ वेस्टर्न मानसून होता था जो जून टू सितंबर होता था, और एक नॉर्थ ईस्टर्न मानसून होता था जो अक्टूबर से जनवरी होता था। तो दो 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 बार एक बार क्या होता था, साउथ वेस्टर्न विंड चलती थी, एक नॉर्थ ईस्टर्न विंड चलती थी चलती थी। मतलब ये ज्योग्राफी का चैप्टर है तो अब मैं आपको इतना तो नहीं बता सकती, लेकिन आप ये याद रखो साउथ वेस्टर्न जो विंड होती है वो जून टू सितंबर होती है और नॉर्थ ईस्टर्न जो मानसून होते हैं वो अक्टूबर टू जनवरी होती थी। तो सभी को पता है जून टू सितंबर हमें कहाँ पर ट्रेड करना है, साउथ से लेकर वेस्ट साइड करना है। इससे हमें क्या है, जल्दी जल्दी पहुँच जाएंगे क्योंकि यहाँ ऐसे हवा चलेगी तो वो पहुँच जाएंगे। वहीं नॉर्थ ईस्टर्न क्या होता था, नॉर्थ ईस्टर्न ऐसे ट्रेड करते थे, इससे ऐसे, तो हमें उन्हें पता होता था जिस साइड हवा चलेगी हमें उसी साइड ट्रेड करना है, उसी साइड हमारी जो शिप होती है वो सेल कर सकती है। तो इस प्रकार से ट्रेड होता था हवा के माध्यम से, ठीक है, विंड सिस्टम को देख के करते थे। तो बहुत सारे हमें जो हमें बहुत सारे स्कॉलर्स हैं उनकी बुक से पता चलता है, जो पर्शियन गल्फ से भी ट्रेड होता था, इजिप्ट वगैरह से भी ट्रेड होता था, चाइना वगैरह से भी होता था, बहुत सारे पोर्ट वगैरह थे चाइना के अंदर, इनसे ट्रेड होता था, ठीक है। Because of the alternation of monsoon, जो मानसून विंड चलती थी, it was difficult to make round trip. आप एक मानसून विंड है वो चल रही है, ये तो नहीं है हमने देखा कि मानसून विंड है वो क्या है, साउथ टू वेस्टर्न चलते हैं, ये तो नहीं है आप नॉर्थ वेस्ट ईस्ट साउथ एक साल के अंदर पूरी यात्रा कर लोगे, नहीं, ऐसा इम्पॉसिबल होता था। या तो एक बार आप साल के अंदर वेस्टर्न साइड जा सकते थे, वेस्टर्न विंड के साइड जा सकते थे, या फिर ईस्टर्न, आप सिंगल एक बार चारों डायरेक्शन में नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा रिस्की भी होता था और इस प्रकार से हमारे जो ट्रेड वगैरह में ग्रोथ मिलती थी बाय द विंड मेथड के द्वारा, ठीक है। एक carefully study of this resource, जो हमें बहुत सारे रिसोर्सेज मिले हैं उनकी मदद से भी हम जिस रिसोर्सेज का बार बार जो आपका टॉपिक आ रहा है जी सोर्सेज शो दैट जो ये हमें बहुत सारे सोर्सेज से पता चला है ना कि किस प्रकार से ट्रेड विंड सिस्टम के द्वारा होता था, ये सारी आपको जो सोर्सेज वाले क्वेश्चन आए ना उसके अंदर आपको लिख के आना है, ठीक है। दी सोर्सेज, जो ये सोर्सेज होते थे शो हमें मैरिटाइम ट्रेड दिखा रही है ना किस प्रकार से ट्रेड होता था।
Also fact can not be denied that they are gradual decline decline होने लगा था, लेकिन इतना भी डिक्लाइन नहीं हुआ था। बहुत सारे नए पोर्ट तो बन रहे थे। डिक्लाइन मैंने बताया वो मर्चेंट है, वो खुद इंटरेस्ट नहीं लेते। लेकिन पोर्ट वगैरह वो तो बन ही रहे थे, जैसे ब्रोच, कावेरी पट्टनम, तम तमरालीपटा। जैसे अलग अलग जगह पर क्या हो रहे थे, ट्रेड हो रहे थे, ठीक है। हाउ मैरिटाइम कॉमर्शियल तो क्या है, एकदम से डिक्लाइन हो रहा था, वो नॉट that sharp, इतना शार्प नहीं था, जैसे कि मैं बता रही हूँ बिल्कुल ही डिक्लाइन नहीं हुआ था, मैं बार बार आपको यही बोल रही हूँ। ये हमें कैसे पता चला, जो अरबिक और पर्शियन के जो, जो बुक्स वगैरह लिखी जाती थी, बहुत सारे ट्रैवलर्स आने आते थे, या फिर वो भी तो हमारे देश में ट्रे, ट्रे, वो करते थे ट्रेड, तो उनकी तो बुक्स वगैरह में भी मेंशन होता होगा तो कि इंडिया ने ये सामान लिया, तो उनकी बुक्स से भी हमें पता चलता है ये सारी बातें, ठीक है। They, they speak about the importance of Indian port, उन्होंने बताया कि इंडियन पोर्ट उनके लिए कितने कारगर साबित हुए, तो ये सारी बातें हमें पता चलती हैं। तो ये भी हम नहीं बोल सकते कि एट सेंचुरी के अंदर बिल्कुल ही डिक्लाइन हो चुका था हमारा एक्टिविटी। तो हमें बताया गया ना पर्शियन और हमारे अरबिक अकाउंट से कि किस प्रकार जो इंडियन पोर्ट है एक इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई, ठीक है। पोर्ट होते बंदरगाह, तो बंदरगाह ने बहुत इंपॉर्टेंट, जहाँ पर शिप वगैरह खड़ी होते हैं, जहाँ पर ट्रेड किया जाता है बेसिकली। अब whole range of information is available that, ये सारी इंफॉर्मेशन हमारी अरेबिक और पर्शियन सोर्सेज में मिलती है second half of nineteen century, ninth century के अंदर, ठीक है, नाइन टू थर्टीन सेंचुरी। तो हम देख रहे हैं एक साइड बोल रहे हैं कि डिक्लाइन हो गया था, लेकिन एक साइड हम बोल रहे हैं कि डिक्लाइन नहीं हुआ था। ये बहुत सारे स्कॉलर्स होते हैं वो अपनी अलग-अलग बुक लिखते हैं, तो उन बुक्स में अलग-अलग इंफॉर्मेशन मिलती है। तो आपको ये भी नहीं लिखने आपके, आपको ये भी नहीं लिख के आना बिल्कुल ही ख़त्म हो गई है, और आपको ये भी नहीं लिखना बिल्कुल अच्छी तरीके से चल रही थी। आपको दोनों साइड के आंसर देना, बिकॉज बहुत सारे जो एक स्कॉलर ने लिख ली वो उसकी दूसरी बात बोलता है, इसलिए क्या होता है आपको एक भी स्कॉलर ये नहीं बिल्कुल ही डिक्लाइन, ऐसे बातें नहीं लिख के आनी है, आपको दोनों बातें लिख के आनी है। जैसे ए जो हमारे चौधरी साहब हैं उन्होंने क्या लिखा है, कंप्लीटली डिक्लाइन नहीं हुआ था, वो इंटरेस्ट नहीं ले रहे थे। और पर्शियन और अरेबिक हमारे जो सोर्स है उनसे पता चल रहा है कि पोर्ट, इंडियन पोर्ट ने बहुत हेल्पफुल करी, लेकिन बहुत सारी बुक्स में मेंशन करता है कि इतना ट्रेड नहीं होता था जितना कि और हमारे हड़प्पा और रोमन एम्पायर के बीच में जो ट्रेड होता था। तो ये सारी बातें आपको लिख के आनी है, ये नहीं है कि आप बिल्कुल ही हाँ कर दो और बिल्कुल ही ना कर दो, ठीक है। The Arabic and Persian work these are जो valuable Chinese and European account. तो ये बताया गया जो अरेबिक और पर्शियन जो वर्क है वो सारे हमें चाइनीज़ और यूरोप के अकाउंट में भी सेम मिलते हैं, तो हम ये भी नहीं बोल सकते कि डिक्लाइन हुआ था। तो पर्शियन और जो अरेबिक के अकाउंट है सेम ऐसे चाइनीज़ और यूरोप की बुक्स वगैरह भी बोल रही हैं, तो ये हमें अच्छी बातें मिलती है कि सिमिलरिटी से हमें ये पता चल जाता है कि ट्रेड होता था, ठीक है।
The Chinese account was by, एक चाइनीज़ अकाउंट मिलता है चू के द्वारा मिलता है, तो उन्होंने किस प्रकार से बताया कि सुंग डायनेस्टी, सुंग डायनेस्टी के टाइम पीरियड में आए थे। उन्होंने लिखा है कि किस प्रकार से इंडिया के अंदर सुंग डायनेस्टी ने बहुत सारे पोर्ट बनवाए और किस प्रकार से वो ट्रेड करते थे। वहीं मोरक्को पोली, मोरक्को पोलो होता है, इटली से आता है, वो लिखता है कि किस प्रकार से इंडियन ओशियन एक इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता है। Toward the end of thirteen century के अंदर किस प्रकार से मतलब कि हमारा इंडियन ओशियन के साथ बहुत ज़्यादा थर्टीन सेंचुरी के एंड में बहुत ज़्यादा क्या होने लगता है, ट्रेड होने लग जाता है, ये सारी बोलते हैं। ज्यूस मर्चेंट ने भी बोला है बहुत अच्छा ट्रेड होने लग जाता है इजिप्ट एडन के द्वारा, एडन जो हमारे देश है उनके द्वारा होने लग जाता है ट्रेड। इंडियन पोर्ट ने बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई। On the west coast, west coast मतलब ये इंडिया, ये नॉर्थ होता है, ये ईस्ट होता है, ये साउथ होता है और ये वेस्ट होता है, इस साइड बहुत इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई, ठीक है। The account of this act, जो अकाउंट है जो ज्यूस मर्चेंट का, ये जिन्ना के अंदर, ठीक है, जिन्ना पेपर के अंदर, जिन्ना डॉक्यूमेंट के अंदर, ठीक है। The growth of trade in Persian Gulf around tenth century के अंदर, कि जो पर्शियन गल्फ है उसके द्वारा हमारे किस प्रकार से ट्रेड होता था। तो जैसे हम उन्होंने बताया है, बहुत सारे जो ट्रैवलर्स होते थे उन्होंने बताया कि बगदाद के साथ बहुत इंपॉर्टेंट ट्रेड होता था हमारा पर्शियन गल्फ के साथ, ठीक है। उन्होंने बताया है कि किस प्रकार से हम ट्रेड करते थे इलेवेंथ सेंचुरी के अंदर। ये सारी बातें आपको रीड करने करने हैं, ठीक है। तो आपको नाम याद नहीं हो रहे तो आप छोड़ दो बेशक से नाम, लेकिन दो तीन इंपॉर्टेंट नाम है वो याद कर लेना, ठीक है। द मोस्ट इंपॉर्टेंट पोर्ट, जो बहुत इंपॉर्टेंट जो पोर्ट बताया गया है इन द मैरिटाइम स्पेस वो होर्म्यूज, होर्म्यूज करके एक पोर्ट है, वो एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है थर्टीन सेंचुरी के अंदर। किस प्रकार से जो वेस्टर्न इंडियन ओशियन है, वेस्टर्न मतलब इंडियन ओशियन हमारा नीचे साइड होता है ना, तो यहाँ पर वेस्ट साइड है ना, वहाँ पर इंपॉर्टेंट भूमिका निभाई इन्होंने। यहाँ पर पोर्ट पड़ता है हमारा होर्मुज, ठीक है। After the rise of Fatimid caliphate in, जो हमारा इजिप्ट में 1965 में क्या होता है, रेड सी इंपॉर्टेंट नेटवर्क बन गया था और वहाँ पर ट्रेड होता था इंडियन ओशियन के द्वारा। मतलब ये देख रहे हो कि इंडियन ओशियन पहले भी इतनी इंपॉर्टेंट भूमिका निभाता था जितना आज निभा रहा है, जितना मिडाइवल में निभाया उसने। तो 1965 में भी इंडियन ओशियन के द्वारा रेड सी से होता हुआ हमारा सामान जाता था इजिप्ट वगैरह। तो ये बातें बोल रहे हैं, तो आप देख सकते हो कि पर्शियन गल्फ से बहुत अच्छा ट्रेड होता था। ये क्वेश्चन इतने ऐसे नहीं आएगा, ठीक है, आपको कहीं लिख के आना पड़ेगा, ठीक है, कि किस प्रकार से इकोनॉमिक थी। तो पर्शियन गल्फ से पहले से भी थी हमारी, ये आपको लिख के आना, ये नहीं कि आप कहीं भी लिख के आ जाओ, ठीक है। अब देखने कि इंडियन ओशन के अंदर अलग अलग ट्रेड हम देखेंगे कि अलग अलग इंडिया के अंदर कहाँ कहाँ पर जो रिवर से भी हमारा ट्रेड होता है, बहुत सारे पोर्ट है इंडियन ओशियन के अंदर भी, वहाँ से किस प्रकार से ट्रेड होता है, अलग अलग पोर्ट के बारे में हम रीड करेंगे यहाँ पर, ठीक है।
अब इंडस, जो हमारी इंडस रिवर यहाँ पर पड़ती है, तो यहाँ पर भी पोर्ट था, दैबूल करके एक पोर्ट है, वहाँ पर हमारा ट्रेड होता था जो कि बहुत ज़्यादा था। मुल्तान, मंसूरा एक ऐसा लैंड था जहाँ पर ट्रेड होता था, ठीक है। गुजरात वगैरह में, गुजरात में भी पोर्ट है, गुजरात कोस्ट न्यू पोर्ट, एक नया पोर्ट था जो स्टैम्बक बोल सकते हो आप इसको, ड्यूरिंग द जो एट सेंचुरी से फिफ्टीन सेंचुरी के अंदर बनाया गया था। तो ये पोर्ट टूडे नोज कैम्बे करके जो अरबिक अकाउंट में मिलता है, तो इसका नाम पहले ये था स्टैम्बक, लेकिन आज इसको कैम्बे पोर्ट बोला जाता है, ठीक है। ए वी जैन नाम के एक व्यक्ति हैं, उन्होंने बताया था राइज ऑफ चालुका, एक चालुका जो राजा होते, चालुका जो डायनेस्टी होती है, उस समय में उन्होंने गुजरात में बहुत सारे क्या बनवाए थे, पोर्ट बनवाए थे, कि क्योंकि ओवरलैंड जो ट्रेड करना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता था, इसको लेकर क्या चालुका उसने क्या करा था, गुजरात में बहुत सारे क्या बनवाए थे, पोर्ट बनवाए थे। तो गुजरात में ये नहीं है कि अब पहले पोर्ट नहीं बनवाए जाते थे, चालुका किंग के टाइम पीरियड में भी क्या बनवाए जाते थे, पोर्ट्स वगैरह बनाए जाते थे। There was some other fact factor which facilitate the growth of trade. Trade बहुत ज़्यादा हुआ गुजरात के अंदर, जैसे कि हमने देखा वहाँ पर किस पहले भी पोर्ट था, फिर किस प्रकार से अब बहुत सारे अरब के डॉक्यूमेंट से भी पता चलता है, क्योंकि हम अरब से करते होंगे ना ट्रेड, तो इस प्रकार से उनके अकाउंट वगैरह में मिलता है। एक ही जैन ने बताया चालुकास के साथ ट्रेड होता था, तो ये रीज़न है, ठीक है। जो गुजरात है, गुजरात के अंदर क्या है, एक इम्पोर्टेंट क्या होता है, एग्रीकल्चर होते हैं मिडाइवल पीरियड में, बिकॉज एग्रीकल्चर गुजरात एक ऐसा एरिया जहाँ पर बहुत ज़्यादा क्या होती है, एग्रीकल्चर होती है, बहुत ज़्यादा फर्टाइल लैंड है गुजरात की, डेट्स वाई वहाँ पर एग्रीकल्चर बहुत बड़ी मात्रा में होती है, और वही सामान क्या होता था, ट्रेड होता था। This is the emergence of new type of exchange sector. तो एक्सचेंज होता था गुजरात, राजस्थान, मालवा, ये हमारा पूरा राजस्थान तो वो तो पूरा था ना फैला हुआ था, राजस्थान से गुजरात, मालवा, इनसे भी हमारा मतलब कि हमारे देश से होते हुए सामान दूसरे देश में जाता था, ठीक है। This man, this mean that the port of Gujarat, जो गुजरात का जो पोर्ट था हरमूज, वो एक इम्पोर्टेंट भूमिका निभाई उसने पर्शियन गल्फ में। तो आप पर्शियन गल्फ आए तो ये भी आप लिख के आ सकते हो, ठीक है। कोंकण, अब कोंकण रीजन का रीड करने वाले हैं कि टूवर्ड द साउथ, साउथ के आप नीचे टूवर्ड्स आओगे साउथ के नीचे, तो वहाँ पर आपको क्या मिलेगा, कोंकण रीजन मिलेगा, और वहाँ पर भी बहुत सारे पोर्ट वगैरह बनाए जाते थे। जैसे कि आपको नाम है नहीं हो रहे पोर्ट्स के नाम छोड़ दो, बोलो कि थाने में था, मॉडर्न चंदूर में था, मॉडर्न गोवा में था, सैमूर जगह, ये बहुत सारी जगह थी। वो वहाँ पर क्या बहुत सारे पोर्ट बनाए गए थे कोंकण रीजन में। ये हमें संस्कृत इंस्क्रिप्शन में मिलते हैं, ज्यूस मर्चेंट के जो उन्होंने जिन्ना करके जो अपना डॉक्यूमेंट लिखा उसमें था, अल बिरूनी की किताब अल हिंद में था, बर्नियर की बुक्स में था, अब्दुल रज़ाक की जो बुक में, इन बुक्स में हमें मिला है, मेंशन मिला है। That's why we can call की वहाँ पर कोंकण रीजन में बहुत ज़्यादा पोर्ट होते थे और हम बहुत ज़्यादा ट्रेड करते थे एग्रीकल्चर, ठीक है।
अब मालाबार के बारे में रीड करने वाले हैं। तो जो मालाबार में भी क्या होते थे, इंपॉर्टेंट पोर्ट थे, ठीक है। अब मालाबार पोर्ट के बारे में रीड करने वाले हैं कि मालाबार एक जगह है जहाँ पर भी बहुत सारे पोर्ट थे। साउथ मोस्ट रीजन आओगे तुम बिल्कुल ही नीचे आओगे वेस्ट साइड, तो आपको क्या मिलेगा, बहुत सारे पोर्ट मिलेंगे, कलमाली मिलेगा, कोल कोलम आएगा, कल कैलिकट आएगा, तो बहुत सारे पोर्ट वगैरह बनाए जाते थे तो मालाबार में। तो आप अच्छी तरीके से याद कर लेना, ठीक है। मालाबार पोर्ट, जो मालाबार पोर्ट था बहुत ज़्यादा एडवांटेज होती थी, हम पर्शियन गल्फ भी पड़ता था, रेड सी भी पड़ता था, और वो आपको क्या है साउथ, जो आपको साउथ वेस्टर्न मानसून है वो अराउंड थर्टी डेज के अंदर क्या आप ट्रेड एक जगह से दूसरी जगह तीस दिन के अंदर मतलब जो सामान है वो भेज सकते थे, जिसको छः छः महीने लगते थे आप तीस दिन के अंदर ही भेज देते थे। तो बहुत ज़्यादा एडवांटेज मिलता था माला, मालाबार जो पोर्ट के अंदर, ठीक है। और बहुत सारी जो चीज़ें हैं वो जाती थी, जैसे हमारी जो काली मिर्च होती है ना पीपर, वो भी बहुत सारी जाती थी जो कैलिकट से होते हुए। तो ये सारी आप बता देना। जो इबन बतूता है, इबन इबन बतूता कौन है, ये भी एक, इसकी भी जो बुक है रिहल्ला, उसके अंदर उन्होंने मेंशन किया है, ठीक है। ईस्टर्न इंडियन ओशन, तो अब हम रीड करने वाले हैं कि इंडियन जो ओशियन था हमने देखा, ये हमारा इंडियन ओशन है नीचे साइड, तो इस साइड किस प्रकार किस प्रकार से पोजीशन थी, अब तक हमने वेस्ट साइड देख लिया है, अब इस साइड किस प्रकार से पोजीशन थी वो देखने वाले हैं। तो इस साइड पड़ता है हमारा चाइना, तो वो रीड करने वाले बेसिकली चाइना के साथ किस प्रकार से हमारा ट्रेड होता था इंडियन ओशन के द्वारा। तो हमने देखा कि किस प्रकार से अर्ली मिडाइवल पीरियड में किस प्रकार से एक्सपेंशन होता है मैरीटाइम, मतलब सी से समुद्र यात्रा से हम जो ट्रेड करते हैं वो बहुत ज़्यादा एकदम से बढ़ जाता है Indian Ocean and the Chinese Sea, Chinese Sea से होते हुए इंडियन ओशियन से फिर चाइनीज सी से होते हुए हमारा यात्रा होती थी चाइना से, ठीक है। दी ओल्ड सिल्क रूट, इसको क्या बोला जाता है, दी ओल्ड सिल्क रूट बोला जाता है, बिकॉज यहाँ से हमारा सिल्क वगैरह होता था वो एक जगह से दूसरी जगह भेजा जाता था। ए मेजर ट्रेड रूट, जो हमारा मेजर ट्रेड रूट होता था रोमन वर्ल्ड के साथ, वो कट ऑफ हो गया था चाइना का। And from the seventh century onward, और किस प्रकार से जो चाइना का आ, कट, मतलब कि रोमन वर्ल्ड का किस प्रकार से चाइना का तो कट ऑफ हो गया था कि ट्रेड करना, लेकिन सेवेंथ सेंचुरी के अंदर क्या होता, जो समुद्र के द्वारा रिलेशन हो गए थे चाइना एंड पर्शियन गल्फ से इंडिया का रिलेशन हो गया था, और हम किससे, चाइना से सिल्क वगैरह होता था वो ट्रेड करते थे, ठीक है। The maritime activities were greatly increased in Southeastern Asia under strong Hindu, Hindu and Buddhist. ये नहीं है कि हम इंडियन और हम ट्रेड ही करते थे, हम क्या करते थे, जैसे हम आपको पता है बुद्धिस्ट धर्म है इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा फैल रहा था, तो बहुत सारे जो चीज़ें हैं हमने इन बुद्धिस्ट जो धर्म है वो हमारा चाइना के अंदर भी फैला, ठीक है। जैसे कि फाइन होते हैं, बहुत सारे यात्री होते हैं, फाइन होता है, होंग सांग होते हैं, वो इंडियन, वो बुद्धिस्ट लोग होते हैं जो चाइना से आए थे, वो ट्रैवलर्स होते हैं, वो बुद्धिस्ट लोगों से बहुत ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। उन्होंने बुद्ध से रिलेटेड बहुत सारी बुक्स वगैरह भी लिखी हैं और इस प्रकार से चाइना के अंदर भी बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस हुआ है बुद्धिस्ट का, ठीक है। तो वो भी चीज़ें होती थी ना कि, कि ट्रेड ट्रेड होता था, ठीक है। Also there is entry of Indian merchant, बहुत सारे इंडियन मर्चेंट थे वो डायरेक्टली ट्रेड करते थे चाइना से। जैसे एक बहुत सारे पोर्ट होते थे, जैसे माली पट्टन होता था, नागापट्टनम होता था, कावेरी पट्टनम होता था, ये सब बहुत सारे जो पोर्ट थे वहाँ से हम क्या करते थे, चाइना से ट्रेड करते थे अर्ली ट्वेल्थ सेंचुरी के अंदर, ठीक है, अर्ली ट्वेल्थ सेंचुरी के अंदर, ठीक है। The major portion of export trade, जो एक्सपोर्ट क्या किया जाता था, ये कलिंग जो मर्चेंट होते थे ये क्या करते थे, जो ये हम जो लौंग होता है ना, लौंग होता है, इलायची होता है, ये सारी चीज़ें हम ट्रेड करते थे, ठीक है। शॉर्टली आफ्टरवर्ड्स, तो आफ्टरवर्ड में क्या होता है, they was outclass by Chinese junk vessels, जो बहुत सारे जो बर्तन होते हैं चाइनीज, वो भी हम क्या करने लगे, मतलब इम्पोर्ट करने लगे थे चाइना से, ठीक है। तो इंडियन ओशन और किस प्रकार से इंडियन पोर्ट हेल्पफुल हो रहे हैं हमारे लिए, ठीक है, और चाइना के लिए भी, क्योंकि चाइना भी तो हमसे ट्रेड करेगा ना। During the thirteen and fourteen century no traveller could think about, किसी भी ट्रैवलर ने ही सोचा था कि किस प्रकार से China accept in this junks, मतलब कि किस प्रकार से वेसल्स वगैरह हम ट्रेड करने लग जाएंगे, किसी भी स्कॉलर्स ने नहीं सोचा था। The Chinese junks of thirteen century, thirteen century के अंदर और and fourteen century technique most advance, most ज़्यादा एडवांस हो चुके थे और हम सी के द्वारा बहुत जल्दी जल्दी क्या होने लगे थे, हम ट्रेड करने लगे थे। देखने वाले हैं कि क्या चीज़ें एक्सपोर्ट होती थी, क्या चीज़ें इंपोर्ट होती थी इंडिया के और अलग अनदर जो कंट्रीज़ के साथ। Our sources show that these port were, जो जो पोर्ट होते थे एक्सचेंज होता था, क्या होता था, जैसे एनिमल्स वगैरह होंगे, हमारे स्पाइस मसाले होते थे, मेडिसिन होते थे, टॉयज़ होते थे, आर्ट क्राफ्ट का जो काम होता था, जो टेक्सटाइल कपड़े इंडस्ट्री वगैरह होती थी, कॉटन होता था, ये सारी चीज़ें एक जगह से दूसरी जगह इंपोर्ट और एक्सपोर्ट की जाती थी, ठीक है। यही चीज़ें होंगी एक्सपोर्ट। अमोंग द क्या बोला है एक्सपोर्ट, इंडिया एक्सपोर्ट क्या करता था, मतलब एक्सपोर्ट मतलब भेजना, क्या भेजता था इंडिया, जैसे कि वेरियस टाइप ऑफ टेक्सटाइल, जैसे गुजरात में जो बनते हैं, मालवा और बंगाल में जो अलग अलग टेक्सटाइल बनते हैं ना, वो सारी चीज़ें हम भेजते थे, ठीक है। और बंगाल टू कॉटन सबसे ज़्यादा भेजा जाता था बंगाल से, ठीक है। प्रीसियस जेम, जो बहुत ज़्यादा महंगे महंगे जो जैम होते थे, स्टोन होते थे, हम वो एक्सपोर्ट करते थे अदर कंट्रीज़ के अंदर, ठीक है। तो दी इम्प्रेशन इब्न बतूता, जो इब्न बतूता है, उन्होंने एक इब्न बतूता एक ट्रैवलर्स होते हैं, उनकी रियल्ला बुक होती है और एक चाइनीज़ यात्रा होते हैं फाइन, उन्होंने बताया है कि किस प्रकार से क्या होता है that the Bengal shipped rice, rice वगैरह होता है और जो हमारे शेल होते, शंख वगैरह होते हैं ना, वो सारी चीज़ें क्या होती थी, ट्रेड की जाती थी। Some place on east and west coast of Africa, ये सारी चीज़ें इस साइड से और वेस्ट साइड से अफ्रीका के कोस्ट एरिया तक जाती थी।
इंडिया रिसीव हमारे जो स्पाई जो स्पाइसेस होते हैं, जैसे कि इलायची होगी, लौंग हो गई, क्या जो हमारा कपूर होता था, और बहुत सारे जो रूबी, बहुत सारी जो चीज़ें होती थी, सैंडल होते थे, ये सारी भी क्या होती थी, एक जगह से दूसरी जगह जाती थी, ठीक है, एक्सपोर्ट करते थे हम, ठीक है। दी सजेस्ट इंडिया, जो इंडिया ने एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा, और इंडिया के अंदर आपको पता है इंपोर्ट क्या करता था, जैसे कि मेटल्स हो गए, प्रीसियस जो मेटल्स होते थे, गोल्ड होता था, सिल्वर होता था, ये सारी चीज़ें हम इंपोर्ट करते थे, और कॉपर करते थे अफगानिस्तान से, ये सारी चीज़ें आप लिख सकते हो कि हम क्या इंपोर्ट करते थे और क्या एक्सपोर्ट करते करते थे, ठीक है। There was a great demand, हमारे हमारे यहाँ पर वॉर होते थे, राजा वगैरह वॉर करते थे, तो घोड़ों का तो बहुत ज़्यादा चलन था, तो हम घोड़े कहाँ से मंगाते थे, तो ये हमें अरब और पर, जो पर्शिया से क्या मंगाते थे, बहुत इंपॉर्टेंट जो घोड़े होते थे उन्हें बुलाया जाता था, उनकी जो नस्ल होती थी वो कैसी थी, तराई उन्हें बोला जाता था। जो घोड़े होते थे ना, हम जो सी गुड क्वालिटी के घोड़े होते थे, तराई होते थे, अरब और पर्शिया से मंगाया करते थे, ठीक है। वो पहले लैंड रीजन से आते थे, लेकिन जब उस क्या होता था, हम समुद्र से यात्रा करने लगे तो उन घोड़ों को क्या नाम बोल दिया, वो समुद्र से आने लगे तो बारी उन्हें नाम दिया गया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें बोला जाता है। Each fetching a price of over two hundred gold coin, इतने महंगे होते थे वो घोड़े, ठीक है। During the fourteen century, fourteen century के अंदर लग्जरी जो इस्लाम, मैंने बताया ना, इस्लामी कल्चर आ गया था और उन्हें बहुत ज़्यादा महंगी महंगी अर्बनाइजेशन आने लगा था, ट्रेड होने लगा था, तो लग्जरी चीज़ों का बहुत ज़्यादा चलन होने लगा था। दिल्ली सल्तनत के अंदर था कि हम महंगी चीज़ें, तो वो लग्जरी चीज़ें मंगाने लगे थे। चाइनीज सिल्क होता था वो मंगाते थे, इंपोर्ट करते थे हम लार्ज क्वान्टिटी के अंदर, ठीक है। अब देखते हैं हमारे मर्चेंट जो कम्युनिटी होती थी वो किस प्रकार से हम ट्रेड करते थे और क्या-क्या नाम दे रखे थे हमारे इंडियन जो मर्चेंट होते थे उनकी समुदाय को, ठीक है। ठीक है, जो शिप कैप, जो शिप का कैप्टन होता था इसको क्या बोलते थे, नकूदास बोला जाता था, नकूदास बोला जाता था, ठीक है। और शिप का, जो शिप का ओनर होता था उसको क्या बोला जाता था, इसको बोला नौकी तक, नौकी तक होते थे वो बोला जाता था। जो सेलर जो शिप वगैरह चलाता था ना उसको क्या बोला करते थे, नाविक कर्मकार बोला जाता था, नाविक कर्मकार बोला जाता था उनको, ठीक है। और जो और भी होते होंगे स्मॉल ट्रेडर, उनकी भी अलग-अलग कम्युनिटी में डिवाइड कर रखा था, ठीक है। The merchant was undoubtedly the key player, जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्ले रोल किया उन्होंने इंडियन ओशियन में। Indian merchant did undertake oversea, तो वो ओवरसी बंदरगाह होते होते जैसे अरब, बे ऑफ बंगाल, इनसे होते हुए जाते थे। ये नहीं है कि एक ही एक है उसको आपको एक ही, जैसे एक शिप होती, बहुत सारी शिप होती थी, वो हर एक शिप होती थी अलग अलग जगह पे जाती थी, जैसे अरबिक सी भी, भी जा सकती थी, वो हर जगह बंदरगाह जाती थी, बे ऑफ बंगाल जाती थी, अलग अलग जाते थे। ये कैसे पता चला, जो ज्यूज मर्चेंट है उन्होंने अपनी बुक, जो अपनी वो उन्होंने अपना डॉक्यूमेंट लिखा ना जिन्ना, उसके अंदर में मिलता है ये सारी चीज़ें, ठीक है। जूस एंड मुस्लिम मर्चेंट है उनकी भी बुक्स वगैरह में मिलता है कि किस प्रकार जूस मर्चेंट ने लिखा है कि जो मुस्लिम होते थे, ये जो मुस्लिम मर्चेंट होते थे उन्होंने एक क्या है राष्ट्रकूट रूलर थे उनसे उन्होंने परमिशन ली थी। अल मसूदी की जो बुक है उसके अंदर हमें मिलता है कि किस प्रकार से जो कि जो हमारे इंडियन में जो होता था मुस्लिम मर्चेंट, उन्होंने क्या बोला था कि किस प्रकार से हम अपने लिए एक मंदिर बनवा लें। तो इसके लिए जो राष्ट्रकूट रूलर है उन्होंने उनके लिए मंदिर बनवाने की भी परमिशन दी थी। तो आप देख सकते हो कि ये नहीं होता था कि उन्हें मर्चेंट वगैरह काम करना होता था, नहीं, उनको रिलीजन चुनने का भी अधिकार होता था। और राष्ट्रकूट रूलर से उन्होंने उनके लिए फेस्टिवल भी बनवा, फेस्टिवल के भी बनवाया था, ठीक है। उनके लिए अलग फेस्टिवल होता था उन सेलर्स के लिए, ठीक है। ये सारी बातें आपको लिखनी है, ठीक है। वी मेक, हमने देख लिया कि इंडियन ओशियन ने एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा। फिर बाद में जो पुर्तगालीज आ जाएंगे उन्होंने भी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करा, इंडिया की इकोनॉमी बहुत ज़्यादा बढ़ाई उन्होंने। और फिर हम रीड करेंगे बहुत सारी जो बहुत सारी प्रॉब्लम्स भी आए, थ्रेट भी आए, थ्रेट भी of merchant seller and even जो पेरेंट्स होते हैं उनको भी डिफिकल्टीज होती थी, ठीक है। दी पॉलिटिक पावर अनडाउटफुली बहुत ज़्यादा क्या था, क्या था, बेनिफिशियल था ओवरसीज ट्रेड करने के लिए, but they did not consider is the arrange to establish their authority as much be witness in the venture of the European trading. और फिर बाद में क्या होता है, फिफ्टीन सेंचुरी तक हमने रीड किया और सिक्सटीन सेंचुरी के अंदर क्या हो जाता है, जो कि आप फोर्थ हमारे सेमेस्टर बुक होगी उसके अंदर रीड करोगे आप कि किस प्रकार से सिक्सटीन सेंचुरी के अंदर ब्रिटिश आ जाते हैं और किस प्रकार से वो सारी चीज़ों पर अपना हक जमा लेते हैं, वो सारी आप अगले फोर्थ सेमेस्टर में रीड करोगे। तो ये हमारा फर्स्ट पार्ट था। अगला जो पार्ट होगा उसके अंदर हम रीड करेंगे कि किस प्रकार से इकोनॉमिक थी हमारी मुगल एम्परर के अंदर, ये सारी चीज़ें हम रीड करेंगे। तो ये हमारा जो फर्स्ट पार्ट है ये कंप्लीट होता है। If you like the video तो like share and subscribe my channel. यदि आपको इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी पीडीएफ चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में। Thank you for watching.